हेलो दोस्तों, नवरात्रि की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नवरात्रि स्पेशल व्रत में खाने वाली पकौड़ी। ये हमने आलू और कुट्टू के आटे से बनाई है। तो इसको हमने कैसे बनाया है आप सभी लोग देख लीजिए। हमने यहाँ पर आधा किलो आलू उबाल लिए हैं और उबालने के बाद हम इनको छील लेंगे। छील के हम इसको मैश कर लेंगे। आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी इसको मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आलू हाथ से मैश कर रहे हैं। इसमें हमने तीन से चार हरी मिर्ची डाल दी है और यहाँ पर हम डालेंगे कुट्टू का आटा। तो आप चाहें तो कुट्टू का आटा ले लीजिए, चाहे तो सिंघाड़े का आटा ले लीजिए। तो ये हम आटा ले रहे हैं कुट्टू का। तो कुट्टू का आटा हम मिलाएँगे। एक पैकेट आटा लिया है तो हम पूरा नहीं डालेंगे, आधा पैकेट हम कुट्टू का आटा डालेंगे और इसमें हम डालेंगे सेंधा नमक। दोस्तों, सेंधा नमक भी आपको दुकान पे मिल जाएगा, आप सेंधा नमक ले लीजिए। और कुट्टू का आटा, ये पकौड़ी दोस्तों खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और आप इसको दही के साथ या टमाटर की चटनी के साथ खा सकते हैं। बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। आप हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा, शेयर करिएगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो इन तीनों चीज़ों को हमने मिला लिया है और मिलाकर इसको अच्छे से हम गूँथ लेंगे। ये हम जो इसका डो बनाएँगे वो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बनाएँगे, ढीला ढीला डो बनाएँगे क्योंकि हम इसकी पकौड़ियाँ बनाएँगे। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको गीला गीला गूँथ लेंगे। इसमें गुठलियाँ ना रहें तो ज़्यादा ही अच्छा है। वैसे अगर गुठलियाँ भी रह जाएँगी तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये वैसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगेंगी। अब हम गैस को ऑन करेंगे और गैस पर हम कढ़ाई रखकर जब कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी तो हम उसमें डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो देसी घी भी डाल सकते हैं। तो हम रिफाइंड ऑयल से बना रहे हैं। अब इसमें एक एक करके छोटी छोटी सी हम पकौड़ी बना बना के डाल देंगे। ये पकौड़ी हम थोड़ा देर तक पकाएँगे, धीरे आंच पे पकाएँगे, तभी ये हमारी कुरकुरी बनेंगी। अगर हम इसको जल्दी तेज आंच पे पका लेंगे तो ये ऊपर ऊपर जल जाएँगी और नीचे नीचे से कच्ची रह जाएँगी। तो इसलिए हम इसको बहुत धीरे आंच पे पकाएँगे। धीरे धीरे आंच पे पकने से ये पकौड़ियाँ बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी सी बनती हैं, कुरकुरी कुरकुरी सी, और खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं दोस्तों। तो आप देखिए कि इस तरह से हमको पकाना है धीरे धीरे से एक एक करके ये सारी पकौड़ियाँ उलट पलट कर लेंगे। जब ये थोड़ा सा नीचे से पक जाएँगी तभी हम पलटेंगे। इन पकौड़ियों में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालना रहता है क्योंकि ये व्रत वाली पकौड़ी हैं। आप चाहें तो जीरा डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने जीरा भी नहीं डाला है, सिर्फ हरी मिर्च और सेंधा नमक डालकर ही हम इस पकौड़ी को बना रहे हैं। आप चाहें तो जीरा को पीस करके भी डाल सकते हैं, सूखी धनिया भी आप डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने ऐसा कुछ भी नहीं डाला है। बिल्कुल सिंपल तरीके से हमने हरी मिर्च और सेंधा नमक से ही इन पकौड़ियों को बनाया है और चटनी के साथ जब हम इसको खाएंगे तो ये बहुत टेस्टी लगेंगी। तो देख सकते हैं पकौड़ियाँ हमारी बिल्कुल रेड कलर की हो गई हैं, पककर तैयार हो गई हैं। इसी तरह हम दोबारा से भी डाल देंगे क्योंकि अभी हमारा डो बचा हुआ है, इसको भी हम पूरा बना लेंगे। ये हमारी पकौड़ियाँ धीरे धीरे आंच पे पक रही हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी होती हैं। आप लोग एक बार ये पकौड़ियाँ ज़रूर ट्राई करिएगा। कुट्टू के आटे की पकौड़ियाँ हैं ये। और ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके भी बता दीजिएगा दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारी दूसरी बार की पकौड़ियाँ भी पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं और इन पकौड़ियों को भी हम निकाल लेंगे और निकाल के हम इसको ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए रखेंगे। तब तक हम अपने टमाटर की चटनी भी बना लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये पकौड़ियाँ कितनी ज़्यादा करारी और कुरकुरी होती हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती हैं। तो अगर आप नवरात्रि व्रत हैं तो आप ये पकौड़ियाँ ज़रूर बनाएं, एंजॉय करें। ये पकौड़ियाँ आप पेट भर कर खाएंगे, आपको बहुत अच्छी लगेंगी। बेसन की पकौड़ी से भी ज़्यादा टेस्टी ये पकौड़ी लगती हैं और बहुत ही करारी बनती हैं। और हमने टमाटर की चटनी भी बना ली है। आप टमाटर की चटनी के साथ इसको खाएंगे, धनिया टमाटर की चटनी के साथ, तो ये आपको बहुत अच्छी लगेंगी। आप दही के साथ भी इसको ट्राई करिएगा क्योंकि ये दही के साथ भी बहुत अच्छी लगती हैं दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके भी बताना। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।